हेलो एवरिवान गूट मॉनिंग कैसे हो आप सब उमीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आज का मौसम बहुत अच्छा है आभी धूप निकल चुकी है सुबह में तो ऐसा लग रहा था कि आज भी सायद मौसम अच्छा नहीं होगा सुबह बादल हो रह ती और कल बिल्कुल भी कुछ भी साफसफाई का काम नहीं हुआ है और आप लोगों को पताई होगा जो मेरी रेगुलर वीडियो देखते हैं मैं दो तीन दिन पहले मतलब दो तीन दिन से कहीं गई हुई थी तो मैं पड़सो आई थी और पड़सो तो साम ही हो गई थी आते आते और कल पूरा दिन बारिस हुई तो कल भी कुछ काम नहीं हुआ ताप सफाई का और बस आज मैं बहुत जल्दी उड़ गी थी क्योंकि मुझे पता था कि मुझे आज बहुत सारा काम करना है और मैं तो चली गई थी दो-तीन दिन पहले और क्रिश्ना और क्रिश्ना के पापार आये थे नए साल के दिन ये दोनों यहाँ ही पर थे तो मैं नहीं थी तो घर तो फैल ही गया था इसलिए मुझे आज साफ सफाई का बहुत सारा काम कर सारे घर को अच्छे से क्लीन करना है और कल बारिस हुई थी तो भी बहुत ज़्यादा घर गंदा हो गया गया 1000 पेछता गया सारे में घुला किलीन करना था तो तो зак आद वहुत ज़्यादा घंदा अगर आ बस अब सारे घर में अच्छे से लगानी है जाडू और आज मुझे बहुत सारे कपड़े भी धुले हैं, बहुत सारे कपड़े हो रखे हैं, तो जो कपड़े मुझे धुले हैं, वो सारे मैंने एक जगा उठा कर रख दिये हैं, तो पहले बस जाडू लगाऊंगी, उसके ब झाल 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 तो अभी साफ सफाई का जो काम है वो मेरा कम्प्लीट ही हो गया है सारे में मैंने अच्छे से कपड़ा लगा दिया है अंदर कमरे में भी दोनों कमरों में ही साफ कर दिया है और बहार भी सारे में कर दिया है साफ सफाई जो धूल थी समानफोर वो सारी साफ कर दिया है वैसे सर्दियों में इतनी ज़्यादा धूल नहीं आती जितनी गर्मियों में आती है गर्मियों में ते बहुत ही ज़्यादा धूल आती है हमारे घर में लेकिन फिर भी भाई मुझे कई दिन हो गयते हैं अच्छे से साफ सफाई करे हुए घर में तो थोड़ी बहुत हो ही जाती है तो वो मैंने अच्छे से साफ कर ली है और अब सारे घर में अच्छे से लगा दूँगी पोछा और अभी मैं light का भी इंतिजार कर रही हूँ जब तक light आएगी सायद मेरा जो सफाई का काम है पोछा लगाने का काम है वो सायद सारा हो जाएगा और light के आते ही मैं तुरंत कपड़े धुलने के लिए machine लगा दूँगी और साथ में खाना भी अपना बनाती रहूँगी क्योंकि खाने का भी काम जरूरी है कपड़े भी धुलते रहेंगे और खाना भी बनता रहेगा कपड़े तो बहुत सारे हैं पता नहीं कितना टाइम लगया आज कपड़े धुले में तो बस सफाई का काम में रहो गया है कीचन भी मैंने अपना क्लीन कर दिया है सबसे पहले आज मैंने कीचन ही साफ किया था बरतन बरतन सब साफ करके रख दिये हैं मैंने और मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है प्लीज आप लोग वीडियो को फुल वाच करना और जो कोई भी मेरे चैनल पर नए आते हैं प्लीज चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना और वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगती है तो वीडियो को लाइक भी कर देना तो चलिए अब अपनी इस छोटी सी वीडियो का यहीं पर हम एंड कर लेते हैं और मैं आप से अपनी नेक्स वीडियो में मिलूंगी तो आप लोग बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कि अपनी अपना किैसे लोग से लोगष देयरे नेक्स का लुश बENDे